हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ बात करेंगे जो आज का मैच खेला जाएगा एलिमिनेटर का, जो कि बेंगलोर और लखनऊ के बीच में खेला जाएगा। तो इसके बारे में हम बात बात करेंगे ग्रैंड लीग के तरफ से कि कौन से वो प्लेयर्स हैं जो आपके लिए ट्रंप पिक्स हो सकते हैं ग्रैंड लीग में विद लॉजिक। ठीक है, सब चीज़ बात करेंगे, कैप्टन वाइस कैप्टनसी के कौन अच्छे ऑप्शंस हो सकते हैं, क्या कुछ कॉम्बिनेशंस हो सकते हैं आप सभी के लिए, तो वो सारी चीज़ें हम डिस्कस करने वाले हैं। बस आपको ये पूरा वीडियो ध्यान से देखना। और एक चीज़, हमने एक और वीडियो बनाया है इसी मैच के बारे में जो कि स्मॉल लीग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो सबसे पहले आप वो वीडियो देख लें हमारे इसी चैनल पे जाके, इस वीडियो से पहले वाला देख लेना वीडियो, या फिर आप डिस्क्रिप्शन में चेक करें, आपको डिस्क्रिप्शन में भी मैंने लिंक दे दिया उस वीडियो का। और एक चीज़ मैं आपको ओवरव्यू देते हुए चल देता हूँ कि जो पिच रिपोर्ट है किस टाइप की है। देखो लास्ट मैच जो हुआ था वो बल्लेबाजों के लिए ठीक ठाक विकेट था, सेकंड इनिंग में थोड़ा सा ईजी था बैटिंग करना। और जो बात करें पेसर और स्पिनर्स का, तो स्पिनर्स ने सिर्फ एक और पेसर्स ने पाँच विकेट लिया था। तो ये तो लास्ट मैच की कहानी थी, बट अगर आप देखेंगे इससे पहले की कहानी तो यहाँ पे भी रन्स बने हैं, इंडिया ने रन्स बनाए हुए हैं जो न्यूजीलैंड और वेस्ट इंडीज़ के अगेंस्ट मैचेस हुए थे। और इसमें स्पिनर्स को इक्कीस और पेसर्स को सत्ताईस, यानी यहाँ पे जैसे जैसे अगर मैच होता है तो फिर वैसे वैसे विकेट स्लो होती है। और अगर कल का यूज्ड विकेट यूज होगा, ऐसा कुछ मुझे पता चलता है तो मैं आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर दूंगा। ये थोड़ा सा हेड टू हेड रिकॉर्ड आप देखते हुए चल सकते हैं, ये मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ, तो मैं अभी आपको सिर्फ ओवरव्यू दूंगा। यहाँ पे के एल राहुल, मनीष पांडे यदि खेलते हैं तो इन लोग का रिकॉर्ड अच्छा है। उसके बाद जेसन होल्डर, कृणाल पांड्या का रिकॉर्ड अच्छा है। उसके बाद यहाँ आरसीबी की तरफ से अगर हम देखें तो इनकी टीम ने सिर्फ एक ही मुकाबला खेला अगेंस्ट दिस टीम, तो हो सकता है उनका जो रिकॉर्ड उतना ना मिले। तो मैक्सवेल का रिकॉर्ड थोड़ा ठीक ठाक है। इसके अलावा थोड़ा सा आप प्लेयर बैटल देख लो, कौन किसके अगेंस्ट स्ट्रगल करता है, कौन रन कौन रन लीक करता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि जिसको ज़्यादा बार आउट किया गया, जैसे मैक्सवेल ने के एल राहुल को दो बार आउट किया है, डिकॉक के सामने एक बार आउट जरूर किया इनको, लेकिन ठीक ठाक खेला हुआ है डिकॉक ने। तो इस तरीके से आप ये सबका देख सकते हैं, कौन कितने ओवर बॉलिंग मतलब कितने बॉल बॉलिंग डाले, कितने बार आउट किया, ये सब प्लेयर्स का आप देख सकते हैं। मैं ये ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ, मैं इसलिए आपको सिर्फ ओवरव्यू दिखा दे रहा हूँ। जिसके नाम क्या गया ऐसा साइन लगा हुआ ना, उसने मतलब बहुत ज़्यादा ही स्ट्रगल करवाया सामने वाले बैट्समैन को। जैसे कि जेसन होल्डर ने दो बार आउट किया है दस गेंदों में विराट कोहली को। इस तरीके से ये आप सब चीज़ें देख सकते हैं, ठीक है। तो ये मैंने सिर्फ आपको ओवरव्यू दिया। ओवरव्यू देने का यही मकसद था कि आपको ये पता चल सके कि किस टीम आ, किस डायरेक्शन में मैच हो सकता है और उसी डायरेक्शन में हम टीम बनाएंगे, ठीक है। दिनेश कार्तिक, देखो इनका रिकॉर्ड अच्छा है इस टीम के अगेंस्ट, और ये फॉर्म में भी इस सीज़न प्रमोट भी हो सकते हैं एनी टाइम, तो ग्रैंड लीग में ये आपके लिए अच्छी चॉइस। एविन लुइस कोई नहीं लेगा, लास्ट मैच में बैटिंग नहीं थी, इस सीज़न इन्होंने कुछ खास नहीं किया, बट अटैकिंग बैट्समैन है। यदि ये थोड़ा सा भी टिक गए, मतलब बीस से तीस गेंदें भी खेल गए ना, तो चालीस पैंतालीस रन बना के जा सकते हैं, इतनी क्षमता है। और उसके बाद स्टोइनिस, देखो बॉलिंग करेंगे कि नहीं कहना तो मुश्किल है, लेकिन जिस टाइप के हिटर हैं, अगर टीम को ज़्यादा रन रेट चाहिए, ज़्यादा रिक्वायर रन रेट हो गया या फिर बहुत ज़्यादा रन बनाने, तो फिर इनको टीम प्रमोट करेगी बैट्समैन के ऊपर, टू डाउन भी भेज सकती है अकॉर्डिंग टू सिचुएशन, ठीक है। तो ये अच्छे हो सकते हैं उस सिचुएशन में। कुणाल पांड्या इस टीम के अगेंस्ट देखो सामने राइट हैंडर सा दिखा और ये लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, हो सकता है के गौतम की जगह ये खेलेंगे और हाई चांस है, और ये खेलेंगे तो बॉलिंग भी डालेंगे, और उस सिचुएशन में आप देखेंगे थोड़ा बैटिंग बैकअप भी ये देते हैं, तो एक डिसेंट पिक हो जाते हैं। और बॉलिंग अगर ही देखो इनकी टीम ने के गौतम को नहीं खिलाया तो फिर इनको बॉलिंग डलवाएगा, फिर हो सकता है स्टोइनिस बॉलिंग ना ले, क्योंकि के के आर के अगेंस्ट इनको टीम ने खिलाया भी नहीं था और के के आर के अगेंस्ट सामने वाली टीम में चार लेफ्ट हैंडर भी थे, ठीक है। तो ये चीज़ देखना। उसके बाद शाहबाज अहमद ग्रैंड लीग में अच्छा कर सकते हैं, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, हो सकता है विकेट्स भी ले जाए और रन्स भी आके बना दे, क्योंकि ऐसा कर चुके हैं। उसके बाद रवि बिश्नोई, इनको बहुत कम लोग ले रहे हैं, ये विकेट टेकिंग बॉलर है, बट इस सीजन ऑन एन एवरेज एक ही विकेट निकाला है, बट ये विकेट टेकिंग स्पिनर है, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखना, इनको आपको ट्राई करना है एज अ प्लेयर्स, इनको रोटेट करना है कॉम्बिनेशंस में, कौन से कॉम्बिनेशन में वो देखेंगे, बट इनको तो एज अ प्लेयर ट्राई करना है। हम कैप्टन वाइस कैप्टन किसे बनाएं, तो उसके लिए स्मॉल लीग में आपके पास चार ऑप्शन है, Quinton de Kock, K L Rahul, Faf du Plessis, Glenn Maxwell, जो कि सबसे सेफेस्ट है। ग्रैंड लीग में आप किसे बना सकते हो, यहाँ पे आप देखो Virat Kohli, Marcus Stoinis, Jason Holder, Harshal Patel, Wanindu Hasaranga, यहाँ आप हेजलवुड को भी कंसीडर कर सकते हो, ठीक है। तो इनको आपको ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना है। जो स्मॉल लीग में आपको बताया वो ये रहे, बाकी आप देखेंगे ये जो जी एल पिक्स हैं, अब इन सबको हमको कंक्लूड करके एक अच्छी टीम बनानी है उसी डायरेक्शन में जिस डायरेक्शन में पिच कहती है। तो जैसे कल का मैच हुआ आपने देखा हुआ, अच्छा स्कोरिंग वाला हुआ और थोड़ी सी टीम चेजिंग करने में ईजी भी वो हो रही थी। तो अगर हम देखें जो ये मैंने टीम बनाई, ये जो कॉम्बिनेशन है किस बेस पर है, एस एल प्लस डिफरेंशियल, क्योंकि यहाँ पर हम मेन प्लेयर्स को, एस एल वाले प्लेयर्स को ही लेते हैं, बस कुछ एक डिफरेंशियल चॉइसेस लेते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे क्विंटन डिकॉक को ड्रॉप किया, अब मैंने क्विंटन डिकॉक को ड्रॉप किया, मैंने यहाँ से हेजलवुड को लिया क्योंकि उनके सामने थोड़ा सा उनका स्ट्रगल है, ठीक है। उसके बाद अब इनकी टीम हुडा को भेजती है, अगर हुडा को नहीं तो ये लेविस को भेज सकती है, रीज़न क्योंकि अगर लेफ्ट हैंडर जा रहे हैं तो लेफ्ट हैंडर को भेज सकती है, ठीक है। और दीपक हुडा अच्छी फॉर्म में इस सीजन, क्या पता एविन लुइस के बाद ये भी थोड़े रन बना दे, तो ये तीनों से रन उम्मीद है, जिसमें ये एक तरफ से एंकर करते हुए रन रन बना रहे हैं। उसके बाद डेथ में आके कुणाल पांडे यदि कुछ अच्छा करते हैं, बीच में हसरंगा इनका विकेट लेके जाते हैं, तो फिर ये हमारे लिए कुणाल पांड्या भी एक अच्छी चॉइस हो सकते हैं, ठीक है। अब डेथ में हर्षल पटेल को विकेट्स नहीं मिल रहे हैं क्योंकि उन्होंने रन लीक किए इस टीम के अगेंस्ट, और मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि उनको हिट करे ये लोग, ठीक है। अगर क्या पता उनको विकेट मिल जाए तो आप हसरंगा की जगह उनको ले सकते हो। उसके बाद जब इनकी टीम चेज़ करने आ रही है तो मैंने आपको बोला कि चेजिंग उतना ज़्यादा कठिन नहीं है अगर टीम सही से खेले तो, बट आरसीबी की टीम ने अगर मानो कॉलेज करवा दिया स्टार्टिंग में और मोहसिन खान ने विकेट्स लिए, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे फाफ डु प्लेसिस को नहीं लिया है, ठीक है। विराट कोहली को लिया हुआ है जो एक तरफ से एंकर कर रहा है, रजत पाटीदार को नहीं लिया, लोमरोर को नहीं लिया, वो सबके विकेट्स गिर रहे हैं, आवेश खान और मोहसिन खान विकेट्स ले रहे हैं, बट एक टाइम आता है जब मैक्सवेल और इनके बीच में पार्टनरशिप हो रही है, थोड़े से रन बचते हैं बट विराट कोहली फिर आउट हो जाते हैं क्योंकि ये मैक्सिमम टाइम मैच फिनिश मतलब अच्छा स्थिति पे तो लेके आ जाते हैं, लेकिन विनिंग रन्स जो है वो कोई और मार के चला जाता है, ठीक है। काफ़ी टाइम ऐसा हुआ है जिससे कि इनको काफ़ी टाइम क्रेडिट भी नहीं मिला। लेकिन एक चीज़ है, चेजिंग में ही आपको अच्छा खेलते हुए दिखेंगे, डेट्स वाई इनको लिया है, फाफ को ड्रॉप किया है। उसके बाद कार्तिक आके कुछ शॉट्स लगा के और मैच जिता रहे हैं, बट इन्होंने स्टार्टिंग में विकेट्स निकाले, इन्होंने रन बनाए, तो इसलिए मैंने ये टीम बनाई है। तो जो कॉन्सेप्ट है वो चीज़ आपको समझना ज़रूरी है। प्लेयर्स को आप रोटेट कर सकते हो, जो अभी रोटेशन के लिए आपको मैंने प्लेयर बताया। अब मैं आपको एक और दिखाता हूँ, इसमें इसमें भी मैंने जो है ऑलमोस्ट सेम किया हुआ है, सेम कॉम्बिनेशन है, मतलब एसएल वाला ही मैक्सिमम प्लेयर्स हैं इसमें, लेकिन कुछ डिफरेंशियल्स हैं। अब इसमें क्या है, मैंने दिनेश कार्तिक को नहीं लिया, बट इनको मैंने कैप्टन किया है डिकॉक को, और वाइस कैप्टन मैंने के एल राहुल को किया है, ठीक है। लेकिन आप थोड़ा सा एक चीज़ ध्यान देंगे तो अब जैसा कल का मैच हुआ, अब सब यही सोचेंगे अगर कल के जैसा मैच होगा तो चेजिंग वाली टीम जीत सकती है, बट अगर हम कह रहे हैं चेजिंग वाली टीम जीतते जीतते हार रही है तो भी तो वो एक कॉम्बिनेशन बन सकता है ना। जैसे इन्होंने अच्छा स्कोरिंग किया, ठीक है, हेजलवुड हर्षल पटेल ने डेथ में विकेट्स लिया, स्टोइनिस फर्स्ट बॉलिंग में मैंने इसलिए लिया, फर्स्ट बैटिंग में इसलिए लिया हुआ है क्योंकि लास्ट में आके हिटिंग करेंगे, ठीक है। अब ये लोग बीच में ये एक दो विकेट्स अगर निकाल रहे राहुल का, फिर यहाँ से दीपक हुडा का, ये सबका, स्टोइनिस वगैरह आके कुणाल पांडे आके थोड़ी हिटिंग कर रहे हैं, एंड लास्ट में ये भी दो तीन छक्के मार के जा रहे हैं, ठीक है। बट ये अभी यहाँ पे मैंने इसलिए इनको कैप्टन किया क्योंकि ये अच्छा पारी खेल रहे हैं क्विंटन डिकॉक। अब उसके बाद इनकी टीम स्टार्टिंग में विकेट्स नहीं दे रही है, इसलिए मैंने मोहसिन खान को नहीं लिया है यहाँ पे, ठीक है, इन दोनों को लिया। शुरुआत अच्छे मिल रहे हैं इनको। अब चूंकि इन लोगों ने अच्छे रन बनाए क्विंटन डिकॉक मार्कस स्टोइनिस की हिटिंग से, और मैंने जो बोला कि चेस करने के लिए समझ रहे हैं, हाँ अभी तक ये चल रहा है मैच कि आरसीबी चेस कर लेगी, लेकिन फिर एक टाइम आता है आवेश खान विकेट्स लेके जा रहे हैं इनमें से किसी का, देन तेजी से रन चाहिए तो रजत पाटीदार को ना बुला के मैक्सवेल को बुलाया जा रहा है। अब मैक्सवेल रन्स बना रहे हैं, बट फिर एक टाइम आता है जब होल्डर गुच्छे में विकेट लेके चले जाते हैं सबका, ठीक है, कोई रन नहीं बना पा रहा है, एंड इसलिए होल्डर को मैंने वीसी किया हुआ है, ठीक है। मैक्सवेल थोड़ा रन बना रहे हैं लेकिन होल्डर गुच्छे में विकेट ले रहे हैं, इसलिए इनको वीसी किया है। मैक्सवेल को भी आप कर सकते हैं, बट ये चीज़ है, ये भी एक कॉन्सेप्ट है इस कॉन्सेप्ट पे। और बीच में यहाँ पे कुणाल पांड्या भी थोड़े रन प्लस विकेट भी निकाल सकते हैं, इसलिए इनको लिया हुआ है। आप चाहे तो आप अपने अकॉर्डिंग इसमें चेंजेस कर सकते हैं हर एक प्लेयर के ऊपर। जो कप्तानी वाइस कप्तानी रोटेशन है वो आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो। चूँकि एसएल वाला टीम है इसलिए मैंने कुछ एसएल वाले ही कप्तान वाइस कप्तान रखे हैं। अब ये तो मैंने आपको सिर्फ डेमो बताया, समझाने के लिए बताया, ठीक है। आप इस पर बहुत सारे कॉम्बिनेशन बना सकते हो, वो बस डायरेक्शन ये रखना कि हाँ मैच पिच किस टाइप की है, क्योंकि देखो उससे होता क्या है, अगर आप पिच को ध्यान में रखते हुए प्लेयर्स की स्ट्रेंथ और वीकनेस जो अभी हमने डिस्कस किया, मैंने आपको जो ओवरव्यू दिया, अगर आपको और डिटेल में जाना है तो वो हमारी पहली वाली वीडियो देख लेना, वो बहुत ज़रूरी है, ठीक है। उसके बाद ये वीडियो और अच्छे से समझ में आएगी, मेरे एक एक वर्ड आपको समझ आएंगे। तो जो डायरेक्शन है वो हमें पिच को ध्यान में रखते हुए, टीम स्ट्रेंथ को ध्यान में रखते हुए, प्लेयर्स की स्ट्रेंथ और वीकनेस को ध्यान में रखते हुए चेंजेस करने हैं कि हाँ हम अगर हम मैच रीड कर रहे हैं, जैसे मैंने बोला इसमें चेज हो जा रहा है, इसमें चेज होते होते रह जा रहा है, नहीं हो पा रहा है, विकेट्स निकल के आ रहे हैं गुच्छे में, इस तरीके से आप मैच रीड करेंगे तो आपका जो कॉम्बिनेशन बन रहा है वो एक डायरेक्शन में जा रहा है, क्योंकि इस तरीके से मैच हो सकता है इस ग्राउंड पर, तो वो मैक्सिमम टाइम आपका हिट करेगा, आपका क्लिक करेगा। क्यों? क्योंकि आपने एक सही डायरेक्शन में टीम कॉम्बिनेशन बनाया है, ठीक है। और कुछ बेसिक कॉम्बिनेशन भी होते हैं, ये तो मैंने आपको मैच के डायरेक्शन में बताया, कुछ बेसिक कॉम्बिनेशन भी होते हैं जस्ट लाइक वन साइडेड। इसमें हमें क्या करना होता है, एक टीम के पांच बॉलर लेने होते हैं, उनके दो ओपनर लेने होते हैं, बाकी सामने वाली टीम के चार कोई भी प्लेयर जो कि कैपेबिलिटी रखता हो हर इनिंग में परफॉर्मेंस देने की। तो ये मैंने अभी बेंगलोर के फेवर में बनाया, आप यहाँ मैक्सवेल को भी ले सकते हो शाहबाज अहमद की जगह। अब मैंने बेंगलोर के फेवर में बनाया है, आप इसको क्या, आप यहाँ पे मैक्सवेल को ले सकते हैं क्योंकि मैक्सवेल हो सकता है वन डाउन बल्लेबाजी करने आ जाए, ठीक है, कभी कभी आ जाते हैं। तो अब इसमें मैंने ये बनाया है इसके फेवर में, बैंगलोर के फेवर में, आप लखनऊ के फेवर में बना सकते हो। सेम सिचुएशन रहेगा, दो इनके ओपनर ले लेना, इनके पांच बॉलर ले लेना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। डिफरेंशियल करना है तो जैसे शाहबाज अहमद को मतलब इनके चार बॉलर ले लिए, अब शाहबाज अहमद की जगह आप किसी इन्हीं का प्लेयर ले लो। जरूरी नहीं है कि वन साइडेड सात चार का ही कॉम्बिनेशन होगा, सात पाँच का भी हो सकता है। क्या पता इनका एक बॉलर विकेट लेस चले जाए, बाकी ये सब विकेट्स ले और ये दो रन बना दे, तो वो डिफरेंशियल में आ जाता है, तो वो डिफरेंशियल कर सकते हो। इसी प्रकार से जो स्मॉल लीग वाला कॉम्बिनेशन आपको बताया गया है, इसमें आप डेथ बॉलर्स पे भी कप्तानी वाइस कप्तानी रोटेट करके और कॉम्बिनेशन बना सकते हो, क्योंकि हो सकता है दोनों टीम के डेथ में विकेट्स गिरे। जैसे यहाँ पे ये गुच्छे में विकेट लेके जा रहे हैं और यहाँ पे हर्षल पटेल और हेजलवुड डेथ में इन लोगों का विकेट लेके जा रहे हैं गुच्छे में, ठीक है। तो इस तरीके से आप इन पे कप्तानी वाइस कप्तानी रोटेट कर सकते हो डेथ बॉलर्स पे। ये एक अलग कॉम्बिनेशन हो गया। वन साइडेड में आपने दो तीन कॉम्बिनेशन देख लिए, high scoring low scoring early wickets वही चीज़ है। अगर हाई स्कोरिंग हो रहा है तो फिर आपको बैट्समैन के ऊपर कैप्टन वाइस कैप्टन रोटेट करना है और टॉप ऑर्डर के बैट्समैन लेने हैं, और वहाँ पर आप पावर प्ले के बॉलर्स नहीं ले सकते क्योंकि वो पावर प्ले में रन्स खर्चेंगे, तभी तो रन्स बन रहे हैं। और अगर आपने लो स्कोरिंग बनाया तो आप पावर प्ले के बैट्समैन मतलब पावर प्ले के बॉलर्स लो क्योंकि वो विकेट्स लेंगे, और मिडल ऑर्डर के बैट्समैन लो, कप्तान वाइस कप्तान आप ऑलराउंडर या फिर बॉलर्स पे रोटेट कर सकते हो। तो ये अर्ली विकेट्स है, वही लो स्कोरिंग वाला आप मान सकते हैं। लेकिन आप एक चीज़ इसमें और कर सकते हैं, मैंने दोनों टीम का अर्ली विकेट्स दिखाया है, आप किसी एक टीम का अर्ली विकेट्स दिखा सकते हो और सामने वाली टीम जीत रही है तीन चार विकेट से या फिर छः सात विकेट से, तो उसका एक दो विकेट गिराते हुए सामने वाली टीम के एक दो बॉलर्स भी ले सकते हो। तो ये अलग अलग कॉम्बिनेशन है, आपको कैसे बनाना है वो चीज़ मैं आपको बता सकता हूँ। देखो इंप्लीमेंट तो आपको करना है, ठीक है, क्योंकि इसमें eighty to eighty five percent luck depend करता है ग्रैंड लीग्स में। तो वो लक अगर आपके पास हुआ, आपने स्किल्स यूज़ किया है, तो डेफिनेटली आप लोग का भी रैंक इंप्रूव होगा, ये लॉन्ग टर्म तक बेनिफिशियल रहेगा। रीज़न कई सारे प्रूफ्स आपको देखने हैं, आप हमारे Instagram और Twitter पे जाके देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, मैं स्क्रीनशॉट डाल देता हूँ काफ़ी लोगों के। इसके अलावा भी जो भी फाइनल अपडेट होगा इस वीडियो के बाद, कुछ भी न्यूज़ आएगा इस मैच से रिलेटेड, वो मैं आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म करूँगा। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है और वीडियो के कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में, तो जाइए और जुड़ जाइए। दोस्तों आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, आपने काफ़ी कुछ सीखा होगा। अगर सीखा होगा तो लाइक जरूर कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद दोस्तों ये वीडियो वॉच करने के लिए।